तो डियर स्टूडेंट, आज की यह video BA second semester education यानी शिक्षा शास्त्र की महासंग्राम रिवीजन वीडियो होने वाली है, क्योंकि आपकी परीक्षा जो लगी है उसमें जो प्रश्न आने वाले हैं वो आज की इस वीडियो से ही आएंगे। लगभग लगभग प्रश्न मैं आपको गारंटी दे रहा हूं, अगर आप वीडियो कंप्लीट देख लेते हैं और जो जो मैं प्रश्न बताऊंगा इनको अच्छे से तैयार कर लेते हैं तो आपको परीक्षा में कोई भी फेल नहीं कर सकता। और खास बात इस वीडियो की यह है कि इसमें वो सारे क्वेश्चन इंक्लूडेड हैं जो पिछले वर्ष में बार बार पूछे जा रहे हैं और इस बार दो हज़ार चौबीस में भी कुछ यूनिवर्सिटी के पेपर हो चुके हैं, उसमें क्वेश्चन पूछे गए हैं, वो मैं आपको बताने वाला हूं। और साथ साथ में मैं क्वेश्चन के साथ उसका उत्तर भी तैयार किया हूं, वो भी आपको देने वाला हूं विथ पीडीएफ सहित। बस आपको जानना है कि कौन-कौन से प्रश्न हैं जो इस बार परीक्षा में आने वाले हैं, क्योंकि क्वेश्चन की जो संख्या है वो 200, 300, 400, 500 है, ठीक है। लेकिन आप 400 से 500 क्वेश्चन तैयार तो कर नहीं सकते, ठीक है। लेकिन कौन-कौन से आपको तैयार करना, कौन-कौन से आने की संभावना है, वो मैं आपको बता दे रहा हूं, उनको तैयार कर लेंगे, बस आपको सफलता मिल जाएगी। तो चलिए बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं प्रस्तुत करूंगा इसी वर्ष 2024 का पूरा का पूरा एजुकेशन यानी शिक्षा शास्त्र का मॉडल पेपर इसी वर्ष 2024 का, ठीक है। सब्जेक्ट आपका एजुकेशन है और सेमेस्टर आपका सेकेंड है, द्वितीय सेमेस्टर, ठीक है, वर्ष 2024 है। और प्रश्न पत्र क्वेश्चन पेपर का नाम है development and challenges of India education, ठीक है। तो पेपर आपको देख लीजिए, ऐसे ही आपको पेपर देखने को मिलेगा और कुछ इसी प्रकार के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। मैं वो पहले आपको बता दे रहा हूँ, फिर आंसर और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उनकी ओर भी चलेंगे। पहले इसमें से कौन कौन से क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आ सकते हैं वो हम आपको बता दे रहे हैं, ठीक है। सबसे पहले लघुत्तरीय क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। इसमें पूरी दिशा निर्देश दी जाती है कि भैया कितने क्वेश्चन करना है और कितने शब्दों में उसका आंसर करना है, ये पूरी जानकारी आपको पहले पढ़ लेना है, उसी के बाद हर प्रश्न का उत्तर देना। ये ब्रिलियंट जो स्टूडेंट होते हैं, टैलेंटेड जो स्टूडेंट होते हैं, उनकी खास बात यही होती है, वो पहले दिशा निर्देश पढ़ते हैं कि भैया कितने क्वेश्चन करना है और कितने शब्दों में उसका आंसर देना है। पता चले पचास शब्दों में बोल रहा है आंसर देने के लिए, कुछ स्टूडेंट मिस्टेक कर देते हैं, वो दो सौ शब्दों में पहले ही क्वेश्चन पे सबसे ज़्यादा टाइम दे देते हैं, उसी में उनका टाइम बाद में बोलते हैं कि सर टाइम आउट हो गया था, हम सारे क्वेश्चन का आंसर ही नहीं कर पाए, आता था तब भी। तो ये मिस्टेकिंग मत करिए, ठीक है। और पहला प्रश्न पूछा गया है उपनयन संस्कार, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कई बार आ चुका है, तो इस बार भी पूरी उम्मीद है कि प्रश्न फंसेगा। नोट कर लीजिए, अभी कभी इसको नोट कर लीजिए, इसका इसका उत्तर बाकायदा मैंने तैयार किया जो कि अभी आपको मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि मुगल काल में शिक्षा का क्या उद्देश्य है। मुगल काल में शिक्षा के उद्देश्य के बारे में बताना, हालांकि क्वेश्चन ये हमेशा नहीं रिपीट होता है लेकिन कई बार आ चुका है, तो ये आप सभी के लिए अस्सी प्रतिशत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मतलब कि अस्सी प्रतिशत उम्मीद है प्रश्न फंस सकता है, बाकी बीस परसेंट नहीं है, ठीक है। हम आपको जो बताएंगे वो स्पष्ट बताएंगे, कोई आपको हम फालतू की चीज़ें और हवा हवाई चीज़ें नहीं बताएंगे, ये बात आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि वर्धा योजना क्या है। वर्धा योजना हमेशा नहीं आता है तो आप इसे इग्नोर कर देंगे, ठीक है, क्योंकि परीक्षा आपकी कल ही परसों लगी हुई है, तो हम ये नहीं चाहेंगे कि आप फालतू के क्वेश्चन तैयार करें जिनके आने की संभावना है ही नहीं। हमारा उद्देश्य यही कि आपको वही सारे क्वेश्चन बताने का जो इस बार आपकी परीक्षा में आने की उम्मीद है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 क्या है। तो अभी आप सभी को मालूम है कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 में आई थी, जो कोविड के समय में, ठीक है। तो उसी के बारे में आपको बताना है कि जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति यानी कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जिसको नेप बोलते हैं, इसमें क्या बदलाव किया गया, इसमें क्या नियम कानून आए और इसका उद्देश्य क्या था, ठीक है, और इसके बारे में आपको परिचय लिखना है, ठीक है।
और इसी तरह इससे भी पहले दो राष्ट्रीय शिक्षा नीति आ चुकी हैं, उनके बारे में भी क्वेश्चन आ सकता है। देखिए आपको का, क्या कर लेना है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो 2020 में आई है इसको तैयार कर लेना। इससे पहले दो और राष्ट्रीय शिक्षा नीति आ चुकी हैं, उनके बारे में भी आपको तैयार कर लेना, जिनके बारे में डिस्कशन अभी हम आपको आगे बताएंगे कि वो कौन-कौन सी शिक्षा नीति है। नई नई वाली तो यही है, इससे पहले दो आई उनके बारे में अभी हम आपको बताएंगे। अगला प्रश्न है कि एक रूपता की समस्या से आप क्या समझते हैं? ये क्वेश्चन आने की उम्मीद नहीं तो आप इसे इग्नोर भी कर देंगे। कुछ यूनिवर्सिटी में अति लघुत्तरीय में 10 प्रश्न आते हैं, कुछ में आते हैं 5, तो आपको इस पर फोकस नहीं करना, मेन फोकस करना है कि क्वेश्चन कौन-कौन से महत्वपूर्ण उस पर, ठीक है। तो आपकी यूनिवर्सिटी में हो सकता है 10 प्रश्न आए, ठीक है, अति लघुत्तरीय में, ओके। अगला क्वेश्चन है, मतलब कि अगला जो आपका खंड है वो बा है, जिसको आप लोग बोलते हैं लघु उत्तरीय क्वेश्चन, ठीक है। चलिए लघु उत्तरीय में क्वेश्चन में यहाँ पर भी पूरी दिशा निर्देश दी गई, भैया कितने क्वेश्चन करना है और उसका उत्तर कितने शब्दों में देना, उसके लिए कितने नंबर मिलेंगे, ये पूरी जानकारी यहाँ पर इंग्लिश और हिंदी दोनों में दी गई है, तो आपको ध्यान रखना है। तो लघु उत्तरीय का पहला प्रश्न है कि मकतब और मदरसा में अंतर स्पष्ट कीजिए। ये प्रश्न गारंटी तो नहीं है कि 100% आएगा, लेकिन 90% उम्मीद है कि प्रश्न आ सकता है, तो थोड़ा इसके बारे में आपको तैयार करना जरूर बनता है, ओके, ठीक है। 100% उम्मीद नहीं है लेकिन 90% है। अगला क्वेश्चन है कि वैदिक कालीन शिक्षा के उद्देश्य बताइए। ये एक हज़ार में एक हज़ार एक सौ एक परसेंट होता उसकी मैं गारंटी के ले लेता। वैदिक कालीन शिक्षा के उद्देश्य ये 100% फंसेगा ही फंसेगा, नोट कर लीजिए। इसका उत्तर बाकायदा मैंने तैयार कर लिया है, वो भी आपको मिल जाएगा। सबसे पहले क्वेश्चन जान लीजिए कौन-कौन से आएंगे, उसके बाद उत्तर तैयार करिए, ठीक है। और उसके बाद आते हैं अगले क्वेश्चन के। अगला प्रश्न है कि मुगल कालीन शिक्षा के दोष क्या थे, ठीक है। ये क्वेश्चन 100% उम्मीद नहीं है तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला है कि मैकाले का निस्यंदन का सिद्धांत क्या है। तो मैकाले से जुड़े एक आधा क्वेश्चन कोई ना कोई फंसेगा, जरूरी नहीं कि यही है। मैकाले के बारे में थोड़ा परिचय पढ़ लीजिएगा बस, ठीक है। वो भी 100% नहीं कि आएगा ही आएगा। मैकाले के बारे में कई बार, अ, क्वेश्चन आया है, हमेशा तो नहीं पूछा गया है। जैसे कि मान लीजिए 2021 में आया, 22 में नहीं आया, 22 में आया, 23 में नहीं आया, फिर 24 में हो सकता है कि ना आए, तो ये वाला टाइप का क्वेश्चन है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि गोखले बिल पर टिप्पणी लिखी। ये भी क्वेश्चन आप सभी के लिए 90% इंपॉर्टेंट है कि उम्मीद है फंसेगा, थोड़ा पढ़ लीजिएगा इसके बारे में जरूर, ठीक है। अगला है कि शिक्षा में प-, अ, पर्यवेक्षण की समस्या की चर्चा कीजिए, ये इंपॉर्टेंट साबित हो सकता है, कई बार रिपीट हुआ तो इस बार भी उम्मीद है फंसेगा, ठीक है। नोट कर लीजिए इसको, इसका उत्तर भी तैयार किया भी आपको मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन एक हज़ार एक सौ एक परसेंट वाला, आज तक दो हज़ार इक्कीस बाईस दस सेमेस्टर प्रणाली लागू हुई है, ठीक है। इससे पहले वार्षिक प्रणाली थी, ठीक है, लेकिन जब से सेमेस्टर प्रणाली आई है 2020 से इक्कीस बाईस तेईस चौबीस सब में लगातार प्रश्न आ रहा है। कौन सा? कि उच्च शिक्षा में विद्यार्थियों की समस्याओं के कारण को उल्लेख कीजिए, या फिर उच्च शिक्षा में बहुत सारे स्टूडेंट को समस्याएं आती हैं उनके कारण बताइए, ठीक है। इस प्रकार का क्वेश्चन आपकी परीक्षा में जरूर देखने को मिलेगा, तो नोट कर लीजिए, पक्का फंसेगा।
अगला प्रश्न है कि शिक्षा पर जनसंख्या विस्फोट के कारणों की व्याख्या कीजिए या फिर स्पष्ट कीजिए। तो शिक्षा पर जनसंख्या विस्फोट यानी कि शिक्षा को लेकर जनसंख्या के बारे में बहुत सारे कारण हैं। देखिए, जनसंख्या अधिक होने के कारण बहुत सारे जो पेरेंट्स होते हैं वो हर एक बच्चे को नहीं अच्छी एजुकेशन दे पाते। मिडिल क्लास का अगर कोई कोई फैमिली है, उसमें मान लीजिए कि माता पिता हैं और प्लस उसके मान लीजिए पाँच से छः बच्चे हैं, तो हर को वो हर अच्छी शिक्षा हर बच्चे को नहीं दिला पाएगा, ठीक है। उसमें से हो सकता है कि किसी को नहीं दिला पाए, हो सकता है कि बहुत ही हार्ड वर्क करेगा कि एक दो को अच्छे स्कूल में भेज देगा, ठीक है। तो वही यहाँ पर क्वेश्चन उसी से संबंधित है कि शिक्षा पर जनसंख्या विस्फोट के कारण क्या है। तो बहुत बड़ा ये कारण है। देखिए, आपके घर में मान लीजिए कि आपके पिताजी मान लीजिए दस हज़ार कमाते हैं और आपके घर में मान लीजिए दस लोग हैं, ठीक है, ठीक है, तो हर एक जो बच्चा आपके घर में होगा हर एक अच्छी स्कूल में नहीं जा सकता ना, हर एक स्टूडेंट बीए नहीं कर सकता ना। यही सोचेगा कि पैसे हैं नहीं तो हाई स्कूल ही करा दो, नहीं इंटर ही करा दो, पैसे हैं नहीं तो बीए कहाँ से करेगा। तो ये वाला क्वेश्चन है, इसके बारे में आपको डिटेल में लिखना, बाकायदा इसका उत्तर तैयार है और आपको मिल जाएगा। पहले क्वेश्चन जान लीजिए। अब आ गए हम खंडसा की ओर, जहाँ पर आपको दीर्घ उत्तर क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। और दीर्घ उत्तर में यहाँ पर सबसे जो पहला प्रश्न है, सेम टू सेम उसमें भी पूरी दिशा निर्देश देंगे, कितने क्वेश्चन करना है, कितने शब्दों में करना है, कितने नंबर मिलेंगे, पढ़ लीजिएगा। तो दीर्घ उत्तर का जो सबसे पहला और प्रथम प्रश्न है कि बौद्धकालीन शिक्षा के उद्देश्य, प्रक्रिया एवं पाठ्यक्रम का वर्णन कीजिए। तो बौद्धकालीन शिक्षा हमेशा आया है क्वेश्चन, तो एक हज़ार परसेंट ये प्रश्न फंसेगा, हंड्रेड परसेंट उम्मीद है पूरी की पूरी, क्योंकि ये प्रश्न आप तक छूटा ही नहीं। बौद्धकालीन शिक्षा के उद्देश्य हो गया, ठीक है, और वैदिक कालीन शिक्षा के उद्देश्य हो गया, आधुनिक कालीन शिक्षा का उद्देश्य हो गया, ये सब कॉमन क्वेश्चन है, ठीक है, तो ये फंसेंगे ही फंसेंगे। ओके, तो चलिए इसको भी नोट कर लीजिए, इसका भी उत्तर आपको बाकायदा मिल जाएगा, अभी मिल जाएगा। अगला प्रश्न है कि विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग उन्नीस सौ अड़तालीस उन्नीस सौ उनचास की प्रमुख नीतियाँ कौन कौन सी, बहुत कम उम्मीद है आने की, लेकिन आप पढ़ भी सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय शिक्षा व्यवस्था को प्रभावित करने वाले कारकों का वर्णन कीजिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, परीक्षा में आए या ना आए, वैसे भी आपको इसके बारे में जानना चाहिए क्योंकि शिक्षा को प्रभावित करने वाले बहुत सारे कारक हैं, उनके बारे में आपको लिखना है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फंसेगा, उम्मीद पूरी जताई जा रही है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि साइबर की दुनिया की समस्याएँ और बढ़ते तनाव का विस्तार से वर्णन कीजिए। साइबर, साइबर की दुनिया का मतलब ये होगा साइबर क्राइम, जो ऑनलाइन ठगी होते हैं, ठीक है। साइबर क्राइम का संबंधित है ऑनलाइन ठगी पे, जैसे कि आपके मोबाइल पे कोई, आप मोबाइल में आपके कोई डेटा चुरा ले आपका, ठीक है, फ़ोटो आपके चुरा ले, आपके बैंक अकाउंट से मोबाइल के ज़रिए कोई खाता आपका खाली कर दे ओटीपी के ज़रिए, ठीक है, या फिर आपका कोई वीडियो है या फिर कोई भी चीज़ है उसको लीक कर दे, तो ये सब क्या हो गया, ये साइबर हो गया, साइबर क्राइम, ठीक है। तो साइबर क्राइम में बहुत सारी चीज़ें आती हैं, साइबर क्राइम से बहुत लोगों को बहुत सारी हानियाँ दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही हैं और जिससे जिससे टेक्नोलॉजी बढ़ती है उससे उसकी समस्याएँ, मतलब कोई चीज़ से फ़ायदा होता है तो उससे नुकसान भी होता है, ये आप सभी को मालूम ही है, ठीक है। तो जैसे जैसे टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट हो रहा है, अच्छे से और विकसित हो रहा है, उसी तरह उससे नुकसान भी है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ठगी के शिकार होते जा रहे हैं, ठीक है। बोलते हैं कि लॉटरी लग गई, आप इतना पेमेंट भेजिए, अभी आपके खाते में करोड़ आ जाएगा। तो उस तरह के बहुत सारे जो अपरिचित अननोन इंसान होते हैं या फिर जिनको नॉलेज नहीं होती है, लालच के चक्कर में वो ऐसा कदम उठा देते हैं, वो हज़ार दो हज़ार भेज देते हैं और बाद में उनको पता चलता है कि वो नंबर उनका ब्लॉक कर दिया है और उससे बात ही नहीं कर रहा है, तो उसके दो, जो दो चार हज़ार थे इसी तरह चले गए। ये बहुत बड़ी प्रक्रिया है, आप लोग खुद ही जानते होंगे, मोबाइल चलाते हैं तो, और इसी तरह लोग को ठग लेते हैं। और फिलहाल ये पूरा पूरा मॉडल पेपर में क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त हुए। मैं ये नहीं कहूँगा कि सारे के सारे क्वेश्चन इसी मॉडल पेपर क्वेश्चन पेपर से आएंगे, जो जो मैंने बताया है उनकी उम्मीद पूरी है कि वो फंसेंगे। बाकी इस मॉडल पेपर के अलावा अन्य जगह से बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे जो कि मैं आपको प्रस्तुत कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो अब हम आ चुके हैं महासंग्राम पीडीएफ की ओर, जहां पर आपको प्रश्न भी मिलेंगे महत्वपूर्ण और उसके उत्तर भी मिलेंगे, और जो मॉडल पेपर में क्वेश्चन दिए गए थे लगभग लगभग उन सभी प्रश्नों का उत्तर मिलेगा। उनके अलावा अन्य भी बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं और उसके उत्तर मिलेंगे। तो चलिए देखिए, ये मॉडल अभी आप जो मॉडल पेपर में आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत किया था, दिखा रहा था, उसमें क्वेश्चन पूछा गया था बौद्ध युगीन शिक्षा के विशेषताएं बताइए, ठीक है। तो ये देखिए उसी का उत्तर है। तो बौद्ध युगीन शिक्षा की कई सारी विशेषताएं, जिसमें से चार आप चार आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत करूंगा। पहला है, चार ही लिख देंगे तब भी पूरे नंबर मिल जाएंगे। पहला है कि यह शिक्षा यानी कि बौद्ध युगीन की जो शिक्षा है प्राथमिक स्तर से लेकर उच्च स्तर तक की शिक्षा प्रदान की जाती थी, ठीक है। इसमें शुरू से लेकर यानी आप लोग एग्जाम्पल समझ सकते हैं कि एक से लेकर आ, बोल सकते हैं कि बीए तक, ठीक है। ओके, ये एग्जाम्पल के रूप में बता रहा हूँ, यानी कि छोटे छोटी मतलब कि बेसिक से लेकर प्राथमिक से लेकर हायर एजुकेशन प्रदान की जाती थी। और अगला जो पॉइंट है इसमें, अगली विशेषता है कि शिक्षा के लिए मठों में प्रवेश के लिए प्रव्रज्य संस्कार होता था, यानी कि अगर आपको कहीं एडमिशन लेना है तो उसके लिए प्रव्रज्य संस्कार होता है, उसको आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा तभी आप आगे एडमिशन ले पाएंगे। जैसे इस समय आजकल की दुनिया में एंट्रेंस एग्जाम चलता है, अगर आप कोई सरकारी कॉलेज में अगर एडमिशन लेना चाह रहे हैं तो आपको सबसे पहले एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ता है, उसको क्वालिफाई करने के बाद देन आपको सरकारी कॉलेज मिलते हैं, ठीक है। तो सेम टू सेम वैसा ही है। अगला पॉइंट है कि शिक्षा संपत्ति पर उपसंपदा संस्कार होता था, ठीक है। तो शिक्षा संपत्ति पर उपसंपदा एक संस्कार होता है, वो होता था। और जो चार नंबर इसकी विशेषता है वो अध्ययन काल बीस वर्ष का होता था, जिसमें आठ वर्ष प्रव्रज्या वो बारह वर्ष उपसंपदा का समय होता था। यानी कि जो आपका अध्ययन पढ़ना पढ़ाई का समय होता था, मतलब कि पढ़ने का समय होता था, वो बीस ही वर्ष होता था। बीस वर्ष के अंतर्गत ही आप अपनी पढ़ाई कंप्लीट कर लेते थे, ठीक है। कौन में? बौद्ध शिक्षा युगीन में ये विशेषता है इसकी, ठीक है। तो इसमें बीस वर्ष के अंदर ही आपको आठ वर्ष प्रव्रज्या संस्कार में रखा जाता था, ठीक है, मतलब कि प्रव्रज्या में, और बारह वर्ष आपको उपसंपदा का समय दिया जाता था। तो इस प्रकार आप बीस वर्ष तक ही शिक्षा ग्रहण कर सकते थे बौद्ध युगीन शिक्षा में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि प्राचीन भारतीय शिक्षा के उद्देश्य बताइए। अभी आपने जाना बौद्धकालीन शिक्षा के उद्देश्य, अब प्राचीन भारतीय शिक्षा का उद्देश्य जान लीजिए। लिखेंगे उत्तर के प्राचीन काल के शिक्षा का उद्देश्य संस्कृत का संरक्षण तथा हस्तांतरण, ठीक है, हस्तांतरण करना था। उस समय रहन सहन, खान पान, रीति रिवाज और मूल्य सभी धर्मों पर आधारित थे। गुरुकुलों की कार्य प्रणाली धर्म प्रधान थी। छात्रों को वेद मंत्र सिखाना, संस्कार प्रदान करना आदि के द्वारा संस्कृत की नींव रखी गई थी। मतलब कि पहले क्या होता था कि जो पढ़ाई होती थी वो गुरुकुलों में होती थी। जैसे कि आज स्कूल बन गए, पहले गुरु अपने गुरुकुल यानी कि बाहर ले जाया करते थे घर से, ठीक है, वहीं पर बच्चे रहते थे उन्हीं के साथ और उन्हीं के साथ रहते थे, उन्हीं के साथ खाना बनाते थे, उन्हीं के साथ खाते थे, उन्हीं के साथ रहना खेलना सब वहीं रहता था। और उनको वेदों के बारे में जानकारी दी जाती, पुराणों के बारे में जानकारी दी, मंत्रों के बारे में जानकारी दी जा रही है। लेकिन आजकल तो इंग्लिश हो गया भैया, मैथ हो गया, रीजनिंग हो गया, ये सब बताया जाता है। तो आज की शिक्षा में और जो प्राचीन काल की शिक्षा थी उसमें बहुत डिफरेंस है, ठीक है। तो आजकल तो स्टूडेंट बोले जाते हैं और टीचर बोले जाते हैं, पहले तो भाई गुरु बोला जाता था, शिष्य बोले जाते थे, ठीक है। तो इस प्रकार सिस्टम था। इसी तरह आप यहाँ पर उद्देश्य पढ़ लेंगे, काफ़ी हेल्पफुल प्रश्न है, कई बार आ चुका है, तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अगला है कि मध्यकालीन शिक्षा के उद्देश्य बताइए। अब मध्यकालीन शिक्षा के क्या उद्देश्य हैं, इसके बारे में यहाँ पर पूरा डिटेल में लिखा गया है, आपको रीड कर लेना है, ठीक है। तो मध्यकालीन शिक्षा का एक उद्देश्य इस्लाम धर्म के अनुरूप व्यक्तियों में विशिष्ट नैतिकता का प्रचार करना था, पहला उद्देश्य था। दूसरा था कि मुस्लिम शासक अपनी विशिष्टता या फिर अपनी विशिष्ट नैतिकता एवं संस्कृति के साथ भारत आए थे और उसे भारतीयों में भी प्रचलित करना चाहते थे, ये था। तीसरा था सांसारिक वैभव को प्राप्त करना भी मध्यकालीन शिक्षा का ही उद्देश्य है। तो ये कुछ प्रमुख मध्यकालीन शिक्षा के उद्देश्य के बारे में लिखेंगे, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन ये हुई है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि माध्यमिक शिक्षा की प्रमुख समस्याएँ क्या हैं। तो माध्यमिक शिक्षा की बहुत सारी समस्याएँ हैं, चाहे हायर एजुकेशन की हो चाहे माध्यमिक शिक्षा की हो, हर की एक समस्याएँ हैं। उसी तरह माध्यमिक शिक्षा की बहुत सारी समस्याएँ हैं जिनके बारे में यहाँ पर एक्सप्लेन किया गया है, पढ़ लीजिएगा। पहला आप पॉइंट लिखेंगे कि बच्चों को गुणवत्ता पूर्ण शिक्षा नहीं मिल पाती और पढ़ाई के मामले में बाकी क्षेत्रों के बच्चों से पीछे रह जाते हैं। कौन? माध्यमिक शिक्षा वाले स्टूडेंट। विषयवार शिक्षकों का अभाव। भारत में बहुत सारे सरकारी स्कूल ऐसे हैं जहां पर विभिन्न विषयों के शिक्षक नहीं हैं, इसके कारण भी बच्चों की पढ़ाई प्रभावित होती है। पुस्तकालय की दयनीय स्थिति, मतलब कि ये माध्यमिक शिक्षा का मतलब ये होगा जो गवर्नमेंट के स्कूल होते हैं, ठीक है, प्राथमिक विद्यालय, माध्यमिक, ठीक है, जो विद्यालय हैं, ठीक है, प्राथमिक वाले जो गाँव में सरकारी स्कूल रहते हैं, ठीक है, तो उसमें बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा नहीं मिल पाती क्योंकि हर एक सब्जेक्ट का टीचर नहीं होता, ठीक है, अलग-अलग टीचर नहीं होते हर सब्जेक्ट के, एक ही टीचर होता वही हर सब्जेक्ट पढ़ा देता है और बहुत सारी उनको नॉलेज नहीं मिल पाती है, साथ-साथ में उनको पुस्तकालय की भी व्यवस्था नहीं होती है, ठीक है, उनके स्कूल में। इसी तरह बहुत सारी चीज़ें हैं जो स्टूडेंट नहीं ग्रहण कर पाता है, नहीं सीख पाता है और इस वजह से वो वंचित रह जाता है, ठीक है। और आप वही अगर प्राइवेट से कंपेयर करेंगे तो प्राइवेट में भाई वो पैसे लेते हैं तो हर सब्जेक्ट के अलग-अलग टीचर आते हैं और जब तक नहीं समझ में आता उसको एक्सप्लेन करके समझाते हैं। हालांकि पहले से शिक्षा के मामले में काफ़ी ज़्यादा सुधार आया है और दिन प्रतिदिन सुधार जारी है। देखिए कब तक ये कंप्लीट होता है। अभी तक बहुत सारे ऐसे एरिया हैं, ठीक है, रूरल में, जहाँ पर अभी स्कूल ही नहीं है, ठीक है। आप झारखंड या फिर उधर बिहार साइड में देखेंगे और और कोई कुछ कुछ प्रदेश हैं जहाँ पर ऐसे एरियाज हैं जहाँ पर अभी तक स्कूल ही नहीं है, ठीक है, बच्चे पढ़ाई से वंचित हैं। अगला कि शिक्षा में समस्या का समाधान क्या है, तो शिक्षा में समस्या का समाधान जान लीजिए। सभी शिक्षकों को प्रशिक्षण दिया जाना चाहिए, यानी कि शिक्षा में समस्या का समाधान ये किया जाना चाहिए कि जो टीचर बच्चों को पढ़ाते हैं तो सबसे पहले उनकी ट्रेनिंग होनी चाहिए कि ये बच्चों को पढ़ा पाएगा या फिर ऐसे ही डिग्री के बल पे उसको नियुक्त कर दिया गया और स्कूल भेज दिया गया कि जाइए पढ़ाइए जाके। तो सबसे पहले उनकी जो प्रोसेस होता है फॉर्म का, एग्ज़ाम का या फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का, वो तो सब हुआ जाना चाहिए। उसके बाद जितने भी सरकारी या फिर प्राइवेट टीचर आते हैं उनकी तो पहले के पहले ट्रेनिंग होनी चाहिए, ठीक है। तो वही बताया जाए, प्रशिक्षण दिया जाना चाहिए ताकि वे सभी बच्चों को शिक्षण आवश्यकता को पूरा कर सकें। शिक्षकों को कक्षाओं में जाने से पहले उन्हें अच्छी गुणवत्ता वाले सेवा पूर्व शिक्षक शिक्षक शिक्षा कार्यक्रम में भाग लेना चाहिए, जो पढ़ाए जाने वाले विषय के ज्ञान तथा शिक्षण पद्धतियों के बीच ज्ञान के बीच संतुलन पैदा कर सकें। तो ये सब चीज़ें होनी चाहिए, नहीं तो भाई टीचर को ही नॉलेज नहीं रहेगा तो बच्चों को क्या नॉलेज देगा, ठीक है। अगला के भारत में विश्वविद्यालय शिक्षा के मुख्य उद्देश्य बताइए। ये क्वेश्चन जरूरी है क्योंकि विश्वविद्यालय का मतलब ये हो गया यूनिवर्सिटी, और आपके कॉलेज यूनिवर्सिटी से संबंधित क्वेश्चन है तो सिंपल सी बात है, प्रश्न फंसेगा फंसेगा कि भारत में विश्वविद्यालय शिक्षा के प्रमुख दोष क्या हैं, उनके बारे में लिखना है। तो पहला जो दोष है यही है कि आयोग का ललित कलाओं की शिक्षा के संबंध में मौन रहना उचित नहीं है। दूसरा, आयोग की आयोग के स्त्री शिक्षा के संबंध में दिए गए सुझाव आर्थिक प्रोत्साहन वर्धक नहीं है। और तीसरा, विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग के धार्मिक शिक्षा के माध्यम के संबंध में प्रस्तुत सुझाव स्पष्ट नहीं है। तो ये कुछ प्रमुख दोष हैं जिनके बारे में पढ़ लेंगे। हंड्रेड परसेंट गारंटी तो नहीं है कि आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन विश्वविद्यालय फिर एक आध दो क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेंगे। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 के बारे में क्वेश्चन है जो कि वो मॉडल पेपर में दिया गया था, उसी के बारे में पढ़ लीजिएगा। बहुत ही डीपली यहाँ पर एक्सप्लेन किया गया है, पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और लगभग लगभग सभी प्रदेशों में ये लागू कर दिया गया है, लेकिन यहाँ पर अभी लिखा है बिहार में भी ये लागू नहीं हुई नेप, ठीक है। पढ़ लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, समय ज़्यादा है नहीं इसलिए हम ज़्यादा समय नहीं लेंगे। अब मैंने आपको बताया था मॉडल पेपर जब आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत कर रहा था उस समय भी, तो मैंने बताया था कि कई सारी ए, हमारे देश में एजुकेशन पॉलिसी आई हैं जो कि 2020 के बारे में मैंने आपको बताया था, बाकी और भी आई जिनके बारे में पढ़ लीजिए, यहाँ पर लिखा है। तो भारत में शिक्षा नीति कितनी बार आई उसके बारे में जानते हैं। तो प्रथम शिक्षा नीति जो है उन्नीस सौ अड़सठ में आई थी। मतलब नीति में ये बताया जाता है कि जो स्टूडेंट होते हैं वो चाहे ग्यारहवीं के हो, चाहे बारहवीं के हो, चाहे बीए के हों, चाहे एमए के हों, चाहे पोस्ट ग्रेजुएट के हों, चाहे अंडर ग्रेजुएट के हों, उनको किस प्रकार से पढ़ाया जाएगा और किस प्रकार से उनके एग्ज़ाम होगा, किस हिसाब से एग्ज़ाम का फॉर्म फिल किया जाएगा, ठीक है। पूरा जो मैनेजमेंट है वो राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो बनाई जाती है उसमें रखा जाता है, ठीक है। तो उसी हिसाब से आप सभी की पढ़ाई कराई जाती है, उस हिसाब से एडमिशन होते हैं, उस हिसाब से एग्ज़ाम कराया जाता है, उस हिसाब से रिजल्ट आता है, उस हिसाब से सिलेबस होता है।
ये सब होता है, ठीक है। तो उसको ही शिक्षा नीति बोलते हैं। तो शिक्षा नीति उन्नीस सौ अड़सठ में डी एस कोठारी की अध्यक्षता में बनी थी। कब? सबसे पहले उन्नीस सौ अड़सठ में बनी थी। दूसरी शिक्षा नीति अट्ठारह सॉरी उन्नीस सौ छियासी में बनी। कब बनी? पहले तो उन्नीस सौ अड़सठ में बनी, दूसरी उन्नीस सौ छियासी से बन, छियासी में बनी और उसके बाद कुछ दिन चली, उसके बाद उन्नीस सौ बानबे में उसमें कुछ संशोधन कर दिया गया, ठीक है, आवश्यकता अनुसार कुछ संशोधन किया। हालांकि तीसरी मतलब कि दूसरी शिक्षा नीति के बाद जब उन्नीस सौ बानवे में कुछ संशोधन किया गया था, ठीक है, बस और कुछ नहीं हुआ था, आ, संशोधन किया गया। और अब चौंतीस वर्ष के बाद, बहुत बड़े विमर्श के बाद उनतीस जुलाई 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में तीसरी राष्ट्रीय शिक्षा नीति की घोषणा की गई, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, पहली उन्नीस सौ अड़सठ, दूसरी उन्नीस सौ छियासी, तीसरी 2020 में राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई, ठीक है। बहुत कॉमन क्वेश्चन है। वैदिक काल में गुरु शिक्षा संबंध बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन छोटा नहीं, परीक्षा में हमेशा आया है। इसी तरह इस महासंग्राम पीडीएफ में वो सारे क्वेश्चन इंक्लूडेड हैं जो आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आएंगे आएंगे तो जरूर तैयार कर लीजिएगा। हेल्पफुल है ये पूरी की पूरी पीडीएफ, महासंग्राम पीडीएफ क्वेश्चन और उसके उत्तर सहित मैं आपको Telegram व्हाट्सएप पे दे दूंगा। तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में WhatsApp Group का लिंक दिया गया है। WhatsApp Group के लिंक पे ज्वाइन करने के बाद आप हमें पर्सनल मैसेज कर दीजिएगा कि सर हमें BA 2nd semester education के महासंग्राम पीडीएफ चाहिए, तो हम आपको सेंड कर देंगे, तो आप तैयारी कर लीजिएगा और आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी। ये आपका अपना ही चैनल success2u है, तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।